Can you identify these animals? Lion, dragon Where do you see lion? In jungle किस तरह के सवाल हम से पूचे गए थे किस तरह के सवाल बच्चे से पूचे गए थे और उसने कैसे आंसर किया मैंने क्या तयारी कराई थी उसको ये वीडियो बहुत important होगा सभी parents के लिए especially जिनके बच्चे दो से तीन साल के बीच के हैं आए सिर्यो अज का वीडियो यूज़ी धाय साल के यूपर का बच्चा नर्सरी के लिए next session के लिए eligible रहता है तो जैसे ही बच्चा धाय साल क्रॉस करता है तो आप schools में पता कर सकते हैं जो भी next session आने वाला होगा school में उसके लिए आपका बच्चा eligible कुछ बुल रह सकता है उसके नगना सवाल इंटर्विव से कैसे हो रहे हैं तो ऑफ-लाइन हो रहा है उन स्कूछ में स्कूल ओपन है तो वहां जाकर बच्चे का इंटर्विय हो रहा ही और जो श्कूल बंध हैं अभी भी तो लोग ओण लाइन interview ले रहे हैं, घर पे ही बैटके वो लोग एक link share करते हैं और उस link पे teachers बच्चे से interact करती है मेरे बड़े बच्चे का जब admission हुआ था तो वो offline था, उस time पे ये कुछ भी situation इस तरह की नहीं थी तो offline में क्या questions थे, online में क्या questions थे, ये दोनों ही में आपके साथ share करूँगी, उसके बद अगला सवाल आता है कि क्या questions पूछे जाते हैं तो questions to child and questions to parents, ये अलग-अलग category है तो पहले हम child पे आते हैं कि बच्चे से क्या पूछा गया था तो यहां पे मैंने scene एक crate किया हुआ है जिसमें मैं ही अपने बच्चे का interview ले रही हूँ और ताकि आपको easily समझ में आए कि बच्चा किस तरह से reply करता है ये हर school भी vary कर सकता है इसलिए मैंने कुछ extra question भी डाले हुए है सबसे पहला सवाल उसको पूछा था what is your name कि बच्चे को अपना नाम पता होना चाहिए इससे उनको ये आडिया लग जाता है कि बच्चा responsive है बच्चा अपना नाम समझता है यहां पे दो additional question हो सकते है कि तुमारा age क्या है और do you have any sibling कोई भाई भेन है या नहीं है उसके बाद next few slides हो सकती है जैसे fruits के ऊपर एक slide रहता है fruits identify करना होता है बच्चो को इस तरह से fruits जुड़े हुए आगे पीछे कुछ सवाल भी हो सकते है जैसे fruit का color बताना या फिर fruit अच्छा लगता है या नहीं अच्छा लगता है उसके बाद daily routine की जो objects होते हैं आसपास बच्चे को दिखता है जैसे fan हो गया, ball, kite जो बच्चो के toys होते हैं उसका photo दिखा कर बच्चे से उसका color पूच सकते हैं उनको identify करने के लिए बोल सकते हैं बाल kite तो इससे टीचर्स को ये पता चलता है कि बच्चे को color recognition कितना है उसके बाद animal पे question हो सकता है कि animals identify करो तो जो basic animals हम बच्चो को सिखाते हैं lion, tiger, elephant इस तरह से आप बच्चो को बदा सकते हैं तो जभी भी आप practice भी करा रहे हैं बच्चे को तो आप इस तरह के कोई भी सवाल से आगे पीछे कुछ सवाल अगर बनते हैं आपके तो आप बच्चे को conversation improve करने के लिए यह पूच सकते हैं उसकी बद राइम पुच जाता है कि कौन सा राइम तुम्हें आता है तो प्रेफरेबली आप 1,2,3,4,5 जो राइम है जो हमने अपने preschool with me planner में भी बताया हुआ है वो आप बच्चे को सिखा सकते हैं क्योंकि उससे टीचर्स को यह आडिया लगता है कि बच्चे को 1,2,10 आता है उसकी बद नमबर आइंटिफिकेशन होता है नमबर के साथ अगर कलर जुड़ा हुआ है तो किस कलर में कौन सा नमबर लिखा है वो पूच सकते हैं नमबर को हाथ में करके बताओ ये भी पूच सकते हैं तो ये इंटर्व्यू का सेटप मैंने कैसे किया है किस तरह से मैंने लिंक देकर बच्चे को जॉइन करवाया है मैं खुद कैसे उसे सवाल कर रही हूँ तो ये आप घर में प्राक्स करने के लिए भी यूज कर सकते हैं तो आप कैसे करना है अगर ये जानना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कामेंन सेक्शन में लिखके बताइएगा तो उस पर मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगी नंबर पर फोकस किया, कलर्स पर फोकस किया अनिमल्स या फिर फूड आइटम्स जो होते हैं उस पर फोकस किया था आज मैं उसको बोला कि जो क्रेओंस का सेट है तुमारा उसमें से कोई भी कलर पिक करके कोई भी ड्रॉइन करो क्यों क्योंकि बच्चे का फाइन मोटर मुवम्मेट उनको चेक करना था तो ये सारी चीज़े हम अपने प्ले स्कूल वित मी के आक्टिविटीज में भी करते रहते हैं ये सवाल थे जो ऑनलाइन पूछा गया था अब मेरी बेटी का जब दो सार पहले ओफलाइन हुआ था वहाँ पे जाकर हुआ था फिजिकल मीटिंग हुआ था तो उसको भी इसी तरह की से पूछा गया था कि राइन गा कर बताओ या फिर वहाँ पे कुछ वेजेटेबल्स रखे हुए थे तो जैसे ऑनलाइन में फोटोस दिखा कर पूछते हैं वहाँ पर उनके पास टॉइ वेजेटेबल्स होते हैं टॉइ फूट्स होते हैं टॉइ अनिमल्स होते हैं और वो देख के बताना होता है बच्चे को कि यह क्या है बिल्कुल बेसिक से चीज़े पूछी जाती है उसके बाद बहुत बार हमारे मन में डावट आता है कि बच्चा अगर बोलता ही नहीं है तो स्कूल में एड्मिशन कैसे करवाएं इंटर्व्यू कैसे देगा बच्चा यहाँ पर सबसे पहली बात कि एड्मिशन मत रोकिये सिर्फ इस रिजन से कि बच्चा कम बोलता है या बोलता नहीं है मेरी बेटी भी बहुत शर्माती थी वो ओफलाइन इंटर्व्यू के टाइम पे वहां पर जाकर भी वह रायम तक उसने मुझे काम में बोला था तीचर्स का जज्जमन क्राइटेरिया बहुत सारा होता है पेरेंस के उपर भी डिपेंडेंट होता है बच्चे के प्रेजेंटेशन पर डिपेंडेंट होता है कि बच्चे ने क्या पहना है हम किस तरह से बच्चे को लेकर आए है बच्चा neatly dressed है या नहीं है बच्चा responsive है या नहीं है कि टीचर्स क्या बोल रहे हैं बच्चा उसको respond कर रहा है या नहीं sit down, come here बच्चे का presentation बहुत important है चाहे offline हो या online अब टीचर को भी ये चीज़ इंफॉर्म कर सते है कि बच्चा शाही है थोड़ा कम बात करता है तो टीचर्स भी उसी हिसाब से बच्चे को पूछते है उसी हिसाब से उनसे इंटराक्ट करते है तो बिल्कुल honest रहे है कि बच्चे की जो भी situation है आप टीचर के साथ शेयर करिए के बद हम आते हैं questions to parent तो सबसे पाली चीज कि हमारा नाम, हमारा introduction, हमारा qualification क्या है अगर हम दोनों working है तो हमारी working hours कितने है हमारी working hours से उनका ये concern रहता है कि घर पे जब आप नहीं रहते हो तो आप कितने दिर बच्चे को बच्चे के ऊपर ध्यान देते हैं और कौन ध्यान देता है आपके absence में कौन रहता है joint family है या nuclear family है क्योंकि वो जाना चाहते है कि बच्चे का support system कैसा है आपका support system कैसा है उसके बाद अकला सवाल पूछते हैं कि आपको इस्कूल के बारे में कैसे पता चला क्यों आप इस्कूल में एडमिशन चाहते हैं फिर next question आता है कि बच्चे को आप कहा देखना चाहते हैं आज से 20 years के बाद आप बच्चे का किस तरह का life चाहते है इसके बाद बच्चे को बोला जाता है तो बच्चे का like, dislike बोल सकते हैं बच्चे का nature कैसा है, shy है, introvert है, extrovert है अगर आपने कोई positive चीज बच्चे के साथ observe की है तो वह बच्चे को बता सकते है जैसे की जब मेरी बीटी play school में थी तो उसके टीचर ने मुझे कहा था कि ये observe अच्छे से करती है ये चीज मैंने उसके nursery admission के time पर बताया था अगर इस तरह के कोई positive point आपको दिखता है बच्चे में तो आप वो टीचर को बोल सकते है वो ये भी पूछते हैं कि बच्चा टॉले ट्रेंड है या नहीं है तो बिल्कुल ओनेस्ट रहें एटीचर के साथ क्योंकि धाई साल का बच्चा है ज़रूरी नहीं है कि वो टॉले ट्रेंड होगा या फिर डाइपर ट्रेंड होगा अफिसली नहीं उनको उससे यह आडिया लगता है कि बच्चे को एडिशनल हेल्प की ज़रूत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी तो बस उसी चीज के लिए पूछा जाता है तो इस क्वेशन से घबराईए मत अब सवाल आता है कि हमें तैयारी कैसे करवाई थी तो हमारा में कंसर्न बस यह था कि ओनलाइन इंटर्व्यू है तो वह लाप्टॉप के सामने बैठेगा ही नहीं तो जिस दिन हमें पता चला था कि उसका इंटर्व्य और और उस चीज को प्राक्टिस करना शुरू कर दि टॉइ बचेटेबल मेरे हाथ में होता था मैं उसको दिखाती थी कैमरे में और उसको आइडेंटिफाई करता था तो यह मीटिंग हम रोज करते थे इंटर्व्य के डेट तक अक्टिविटीज में मैंने वही सब अक्टिविटीज उसको कराई हुई है जो पिछले 6 मन्से म अगर तुम जोर से अंसर्स करोगे तो ही तुमें चॉक्रेट मिलेगा नहीं तो नहें मिलेगा तो यह कुछ चीजी थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी तो आई हूप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर इस तरह के और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्ल के लिए चाहीं शेयर थी खाने की लिए शेयर दीजी थी थांग्यू